हलो फ्रेंड्स वेलकम टू किचन खोराना तो आज बनाते हैं रसखुला उसके लिए मैंने एक लीटर फुल फैट डूद ले लिया है तो इसको इसमें थोड़ा सा मैंने विनेगर डाला है तो इसमें हम पनीर त्यार करते हैं अब बजार का बना हुआ पनीर भी ले सकते हैं पर मैं घर पे बना के बताऊंगे आपको तो यह हमारा दूद हो गया है तो अभी हम इसको स्टेन कर लेंगे मसलीन क्लोथ ले लेना एक और यह सारा इसमें ट्रांसफर कर देते हैं इसको थोड़ी दे रखके ठंडा कर लीजे और उसके बाद इसका सारा पानी जो है वो अच्छे से हमने नी चोड़ लेना है इसमें थोड़ा सावी पानी नहीं रहना चाहिए यह देखे अब हम इसको हाथों से अच्छे से मसल के क्रम्बल कर लेते हैं यह देखिए अब इसको एक पड़े बरतन में ट्रांसफर कर लेते हैं और इसको अपने हाथों की मदश से अच्छे से हमने इसको मसलना है मुलायम जब तक नहीं हो जाता ऐल इसका रेलीज होना चाहिए तो यह हम अच्छे से इसको यह देखे आसे करना है इसको अच्छे से मसल के जब इसकी बाइंडिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी तो समझ लेना कि यह हमारा तयार हो गया है यह भी थोड़ा थोड़ा ओयल रिलीज हो रहा है इसमें से अभी थोड़ी देर और करना पड़ेगा इसको अभी हम इसमें डेट चम्मच के करीब कौन फ्लॉरेड करेंगे थोड़ा सा देशी घी डाला है मैंने और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजेए यह देखिए अब डो फॉर्म में आ गया है यह तो अभी इसके रसगुला बना के त्यार कर लेते हैं यह देखिए मैं गोल गोल बना रही हूँ आप जैसी हो शेप में बनाना चाहते हैं आप ऐसे बना सकते हैं यह देखिए, तो ऐसे ही सारे बनाके तयार कर लेते हैं, यह हमारे रजगुल्ला अच्छे से बन के तयार हो रहे हैं, यह देखिए, अभी हमारे सारे रजगुल्ला बन के तयार हो गए हैं, तो चलिए, अब हम इसकी चाशनी तयार कर लेते हैं, एक छोटा पैन ले लिया है, मैंने, उसमें एक कप चीनी डाली है, मैंने, और इसमें दो कप पानी जाएगा, तो अब इसको, इसमें थोड़ी, मैंने दो इलाइची डाली है, थोड़ा सा, केसर, इसमें बड़ा अच्छा कलार आएगा इसका, यह देखिए, इससे टेस्ट काफी इनहांस हो जाता है, और यह जब पानी इसका चाशनी बॉइल हो जाएगी, अच्छे से एक तार की, तो उसके बाद हमने यह अपने रसगुल्ला इसमें डाल देने हैं, यह देखिए, अब इसका कलर भी काफी चेंज हो गया है, और रसगुल्ला भी हमारे बन के तैयार हो गया है, दोस्तों आपको मेरी रसपी कैसी लगी, प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलेगा, हमारे रसगुल्ला त्यार हो गए है, तो अभी हम इसको बोल में ट्रांसपर कर लेते हैं, थैंक यू